नमस्कार दोस्तों, आज के लेक्चर में हम लोग लीगल लैंग्वेज इस सब्जेक्ट के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे और एग्जाम में उन्हें किस प्रकार से अप्रोच किया जाना चाहिए इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं। ये जो क्वेश्चंस हैं वो पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर्स में रिपीट हो चुके हैं। मैं किसी भी प्रकार की अनएथिकल मेथड्स का सपोर्ट बिल्कुल नहीं करता और मुंबई यूनिवर्सिटी का जो क्वेश्चन पेपर है इसके पैटर्न के अनुसार 30 to 35 percent questions past papers को पास्ट क्वेश्चंस से रिपीट होते हैं। तो ये जो क्वेश्चंस है वो इन्हीं क्वेश्चंस को एनालाइज करके निकाले गए हैं। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि इन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ के जाओ आप लोग गारंटीड पास हो जाओगे, ना ही मैं आपका आने वाला क्वेश्चन पेपर किसी भी तरीके से प्रेडिक्ट कर रहा हूं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, आप लोग जो रेगुलर पढ़ाई करते हैं, डे टू डे पढ़ाई करते हैं, इसी के साथ इन क्वेश्चंस को अगर पढ़ेंगे तो आने वाले क्वेश्चंस में, आने वाले क्वेश्चन पेपर में अटेम्प्ट करने में आपको काफ़ी हद तक आसानी हो सकती है। तो नज़र डालते हैं important questions for legal language की तरफ। सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर फोर में 12 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, उसमें तीन में से कोई भी दो केस लॉ आ सकते हैं। ये तीन केस लॉ आपके सिलेबस में दिए गए हैं, DK Basu versus state of West Bengal, MC Mehta versus Union of India, इसे ओलियम गैस लीक केस भी कहा जाता है, और तीसरा है Vishakha versus state of Rajasthan. तो आपके 12 मार्क्स के क्वेश्चन में इन तीन में से कोई भी दो केस लॉ आपको निकल कर आ सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, explain what is a law report, distinguish between a law report and a law magazine, write briefly upon two law reports. Law reports के ऊपर आपको एक सवाल गारंटीड निकल कर आ सकता है, क्योंकि पिछले कई सालों में ये क्वेश्चन हर बार रिपीट हो रहा है और आपके लीगल लैंग्वेज का जो सिलेबस है इसमें बहुत ही ज़्यादा एलेबोरेट तरीके से लॉ रिपोर्ट के ऊपर मेंशन दिया गया है। तो जाहिर सी बात है लॉ रिपोर्ट के ऊपर एक क्वेश्चन निकल कर आ सकता है, क्योंकि आपके सिलेबस में इतना एलेबोरेट मेंशन किसी को भी नहीं मिला है। तो लॉ रिपोर्ट का डेफिनेशन, मीनिंग और बाकी सारी चीज़ें आपको याद रखनी होगी। लॉ रिपोर्ट और लॉ मैगजीन के बीच में किस प्रकार से डिस्टिंग्विश करना है ये आपको कोई भी रेफरेंस बुक देखकर पता चल जाएगा। और आपके सिलेबस में जितने भी लॉ रिपोर्ट्स दिए गए हैं उनको आप अच्छे से रीड आउट कर लेना, उनके पब्लिशर के नाम याद रखना, उनका पब्लिशिंग ईयर याद रखना, यानी किस साल से वो पब्लिश हो रहे हैं, कौन सी स्टेट से है वो चीज़ याद रखना, और बाकी की चीज़ें अपने मन से आप लिख सकते हो। ये क्वेश्चन आपको 12 मार्क्स के लिए निकल कर आ सकता है। आपके सिलेबस में एक ऐसे का भी मेंशन है, ये जो ऐसे होंगे वो करंट लीगल इश्यूज के ऊपर आपको निकल कर आ सकते हैं फॉर 12 मार्क्स। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कोई भी अच्छा इंग्लिश न्यूज़पेपर यानी मैं आपको सजेस्ट करूंगा द हिंदू या फिर इंडियन एक्सप्रेस के आर्टिकल्स आप अच्छे से पढ़िए। करंट लीगल इश्यूज के ऊपर कोई भी आर्टिकल आया, कोई भी एडिटोरियल आया, उसे बिल्कुल भी मिस आउट मत कीजिए और उनको अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो आप ये ऐसे वाला क्वेश्चन काफ़ी आसानी से हल कर पाएंगे। इसके बाद में आपको क्लास ट्वेल्थ में पैसेज राइटिंग का एक्सपीरियंस ज़रूर होगा। आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उसी में से आपको कुछ सवाल पूछे जाएंगे, अलग-अलग तरीके के सवाल होंगे, आपको उन्हें अटेम्प्ट करना है और वो 12 मार्क्स के लिए आपको ये सवाल आएगा। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर तीन में आपको ऑफिशियल साइटेशंस ऑफ तीन एक्ट, आपके सिलेबस में टोटल तीन एक्ट दिए गए हैं, उनको उनके ऑफिशियल साइटेशंस यानी गैजेट ऑफ इंडिया में वो किस तरह से लिखे गए हैं वो आपको दिए जाएंगे और उनमें से आपको कई चीज़ें पॉइंट आउट करनी होगी। जैसे कि आपको आ, उनका short title, long title, date of assent, date of commencement आदि को अटेम्प्ट करना हो सकता है। मैं कहूंगा ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, आप कोई भी गाइड या फिर रेफरेंस बुक देखिए, इसमें आपको डेट ऑफ असेंट कौन सा है, डेट ऑफ कमेंसमेंट कौन सा है, कौन से साल में इसे पास किया गया है, कौन से साल में इसको पार्लियामेंट में असेंट मिला है, ये सारी चीजें मिलेंगी। सिर्फ तीन ही एक्ट है, तीन में से कोई दो पूछे जाएंगे, तो ये सवाल आप काफी आसानी से हल कर सकते हो और इसमें आपको आउट ऑफ मार्क्स मिल सकते हैं क्योंकि कोई भी डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन नहीं है, तो इसके ऊपर आप बहुत ही आसानी से स्कोर कर सकते हैं। शॉर्ट नोट सेक्शन में आपको सिलेबस में कई लीगल मैगजीम्स और कई लीगल कॉन्सेप्ट्स मिलेंगे, उन्हीं में से कोई दो या फिर कोई तीन लीगल मैगजीम्स और लीगल कॉन्सेप्ट्स निकल कर आ सकती है। हर एक को आपको डिटेल में डिस्कस करना होगा, डिटेल में रीड आउट करना होगा और उनको अपने ओन वर्ड्स में या फिर रेफरेंस बुक के वर्ड्स में आपको लिखना होगा। शॉर्ट नोट्स इन्हीं में से आते हैं। शॉर्ट नोट्स को प्रेडिक्ट करने का कोई फिक्स्ड पैटर्न नहीं है, कोई प्रेडिक्टेबल पैटर्न नहीं है, लेकिन 30 लीगल मैगजीम्स है और कुछ 20-25 लीगल कॉन्सेप्ट है, उन्हीं में से कोई तीन या फिर कोई दो आपको पूछे जाएंगे, तो काफ़ी आसानी से आप इसे हल कर सकते हो अगर आपने इन सभी को रीड आउट कर दिया तो। और क्लास ट्वेल्थ में आपको जो ग्रामर था उसको अटेम्प्ट करेंगे तो आपको क्वेश्चन नंबर वन जो कि आपको 20 मार्क्स के लिए होगा for the five year course और 12 मार्क्स के लिए होगा for the three year course. आप अगर अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे तो मतलब अगर आपने क्लास ट्वेल्थ में ग्रामर वाला सेक्शन को मिस नहीं किया तो आप इसे भी बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएंगे। So that's it for today's lecture. Thank you so much. Please like, share and subscribe to my channel.